आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ गोंद को सही तरीके से कैसे फ्राई किया जाए। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ घी को गर्म कर लेंगे। आप चाहो तो घी के बदले तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब घी अच्छे से गर्म हो चुका है। यहाँ हमने लिया है गोंद। गोंद को हमने छोटे छोटे टुकड़े वाला लेना है, जिससे कि वो बहुत अच्छे से फ्राई होता है। अब घी गर्म होने के बाद हमने गोंद को हाथों में ऐसे लेके उसे फैलाते हुए कढ़ाई में डाल देना है। पहले वाला गोंद हल्का सा चटकने लगे, उसके बाद हम फिर से और थोड़ा सा गोंद इसमें डाल देंगे और ऐसे स्टेप बाय स्टेप हमने गोंद को इसमें डाल देना है। एक साथ पूरा ही गोंद आप इसमें बिल्कुल भी ना डालें, बल्कि हाथों से ऐसे फैलाते हुए थोड़ा थोड़ा करके गोंद हम इसमें डालेंगे और उसे अच्छे से फूलने देंगे। आप देख सकते हो कि गोंद चटक के पूरा अच्छे से फूलने लगा है। अब एक कलची की मदद से इसको हिला के चेक कर लेते हैं और सारी तरफ से अच्छे से इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये देख सकते हो आप, पूरी ही गोंद हमारी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसका पूरा एक एक दाना बिल्कुल सेपरेट लग रहा है। तो ऐसा ही गोंद हमें फ्राई करके रेडी चाहिए। आप देख सकते हो इसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। अगर आपको ऐसे वाइट कलर पसंद है तो आप इसी स्टेज में इसे निकाल लें, लेकिन मैं इसको और थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन करूँगी क्योंकि मुझे वैसा ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए, ये बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुका है। अब इसे चम्मच की मदद से हम निकाल लेंगे। ये तो हो गई सही बात, लेकिन अब बात कर लेते हैं कि कई बार हमसे क्या भूल होती है। कई बार हम कढ़ाई में घी अच्छे से गर्म कर लेते हैं, लेकिन गोंद डालते वक्त हम एक साथ पूरा गोंद को डाल देते हैं और इसके बाद ये गोंद जो है वो आपस में चिपक जाता है और इसकी वजह से वो अच्छे से फ्राई नहीं हो पाता और पूरी जो गोंद है हमारी एक साथ चिपक के पूरी पापड़ी की तरह टाइट हो जाती है और वो खिली खिली नहीं बनती है। ऐसे ही ध्यान रखें कि आप इसमें एक साथ पूरी कटोरी का गोंद बिल्कुल भी ना डालें, हाथों से फैलाते हुए इसमें गोंद डालें ताकि आपका गोंद इस तरह से चिपके नहीं और वो बर्बाद होने से बच जाए। तो अपना ये एक्सपीरियंस मैंने आपके साथ शेयर किया। आपको ये रेसिपी अगर ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरा चैनल exploringyourself इसे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें।